Hello guys, welcome to our channel. आपका आप ही के चैनल में स्वागत है। जी तो आज हम एक टॉपिक लेकर आ गए हैं कि सर्दियों में शरीर में पानी की कमी क्यों होती है और इसे कैसे पूरा करें। जी तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत और आपको बताते हैं आज के टॉपिक के बारे में। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या इस तरह की रेगुलर वीडियो चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पानी जीवन का आधार है और इसके बिना रहना बहुत मुश्किल है। हमारे हमारे शरीर में सत्तर परसेंट पानी पाया जाता है और एक्सपर्ट के मुताबिक हर दिन सात से आठ गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए, लेकिन कई बार इसे रेगुलर करना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें अगर हम खाते हैं तो हमारे पानी की कमी को पूरा करती है? जी तो ठंड में प्यास कम लगती है जिससे पानी पीने की इच्छा नहीं होती। ऐसे में शरीर में डिहाइड्रेशन होता है। इसे सरल भाषा में कहें शरीर में पानी की कमी होना। और इसके अलावा जब पानी की कमी होती है तो कई तरह की बीमारियाँ जैसे तनाव होना, चिड़चिड़ापन, बेचैनी, कब्ज, चक्कर आना, ऐसे लक्षण हो सकते हैं। तो कैसे आप अपने आप को hydrate रख सकते हैं? पहली बात कि आप कोशिश करो कि जब भी आप कुछ खाने जाओ या कुछ भी खाने लगो तो उससे पहले आप आधा गिलास या एक गिलास पॉसिबल हो तो पानी ज़रूर पिए। तो इससे क्या होता है कि आपके बॉडी में पानी की कमी पूरी हो सकती है। और इसके अलावा अगर आप नॉर्मल वाटर ज़्यादा लेना पसंद नहीं करते तो उसके साथ आप नींबू पानी ले सकते हैं, जो आपको पचने में भी मददगार साबित होता है। फिर आप कुछ फूड वगैरह ले सकते हैं या कुछ ड्रिंक जैसे सूप हो गया, और इनके अलावा कुछ ऐसी सब्जियां या फ्रूट जिनमें पानी बहुत मात्रा में पाया जाता है, आप उन्हें अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। और इनके अलावा कुछ ऐसे ड्रिंक आप ले सकते हैं जिसमें पानी की मात्रा बहुत अधिक होती है, जैसे दूध हो गया, नारियल पानी हो गया। और इसके साथ साथ अगर पॉसिबल हो तो व्यायाम करने के बाद आप जैसे ड्रिंक या नारियल पानी पिए। और अगर आप इसे पीते हैं तो आपकी बॉडी में कई तरह के जो पॉजिटिव इफ़ेक्ट है आपको देखने को मिलेंगे। और इसके साथ साथ आप अपने जो पानी पीने का रेगुलर है उससे फिक्स करें। अगर पॉसिबल है तो अपने साथ, या अगर आप घर में हैं या ऑफिस में हैं तो अपने पास एक बोतल ज़रूर रखें, जिससे आपकी आपको वो याद दिलाती रहेगी कि कुछ टाइम बाद आपको पानी पीना है। इसके अलावा आप गर्म कॉफ़ी, चाय या इस तरह गुनगुना पानी आप ले सकते हैं। और अगर आप ऐसी चीज़ें या पानी को अच्छे से पीते हैं तो आपकी बॉडी को वो कई तरह की बीमारियों से बचाता है और आपकी बॉडी में नमी पैदा होने नहीं देता और इसके साथ-साथ आपको या आपका जो चेहरे का ग्लो है वो बरकरार रहता है। जी, तो ये थी हमारी आज के टॉपिक पर रिलेटेड वीडियो। होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.